22 देवास जिले के सत्वास पुनासा रोड पर हुए अंधे कतल की गुथी पुलिस ने सुलजा ली है। पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए 36 घंटों के भीतर ही हत्यारों को गिरफ्त में ले लिया है। दरसल 22 जून को हुए भूरा और फर राजू अंसारी के हत्या के गुथी सुलजाते हुए देवास पुलिस ने महज 36 घंटों के भीतर जावेद और फचाटू निवासी जूनी दौर को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधिक्षक चंदरशेखर सौलंकी ने प्रेसवारता आयुजित कर हत्याकान का खुलासा किया। अगली ठाना प्रभारी खातेगाओं, ठाना प्रभारी खन्नोद, ठाना प्रभारी सत्वास, कान्टा फोड इनके साथ प्रतर प्रतक टीमें बनाए गई, मृतक के जेब से मोबाईल मिला, उससे उसकी सिनाक्ती होती है। यह पता लगता है कि राजूर बूरा इंदोर करे अगलेने वाला है, जब इसमेहने डिटेल ली गई तो पता चला कि तीन आरूपियों ने रहबर, जावे और नासिर, तीनों ने मिलकर और मोटर साइकल से इस मृतक को यहाँ पर लाएं, और यहाँ पर लाकर सत्वास की जंगलों में इसको गोली मारकर इसकी हत्या कर दिए इसमें चुकी यह बात सामने आई है कि पूर में इंदोर में जो एक फेजा कांड हुआ था, उस कांड में जो आरूपिय उनको शक्ता कि जो मृतकी इसमें मुग्बिर की है, ऐसा शक्ता, दूसा रहवर जो है उसको शक्ता कि एक साड़े छे कुंटल का काजू चोरी वाला मामला आया था, इसमें भी यह शक्ता कि यह मुग्बिरी करता है, इन सरे बातों से इन्होंने प्लानिंग मनाई, इसका मास्रमाइड नासिर है, उसके प्लानिंग करके इसको मोटर साइकल के मादिम से जावेद और इसमें रहवर दोनों मोटर साइकल से मृतक को अपने इसमें दो आरोपियों को अरेस्ट कर लिया है, एक आरोपी नासिर अभी उसकी पतारिशी जारी है, हमने दस जार रोपे का नगती नाम की इसमें गोशना किये, जल्दी हम नासिर को भी इसमें अरेस्ट करेंगे।